Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आपका जो अगला क्वेश्चन है, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 24 में आपका जो बचा हुआ पार्ट है, ठीक है, इसका आपका ई है, ठीक है। अब क्या है, हमने ई पढ़, पढ़ना है। अब से लेकर हमने ए बी सी डी तक पढ़ लिया है, अब हमने ई पढ़ना है, जिसमें आपसे पूछ रहा है कि आपका जो फिनॉल्फ्थेलिन है, फिनॉल्फ्थेलिन है, इसका सिंथेसिस कैसे होता है, इसके यूज क्या है, ठीक है, इसको किस तरह से बनाया जा सकता है और इसका उपयोग कहाँ कहाँ होता है। तो हम बात करते हैं फिनॉल्फ्थेलिन की, ठीक है, फिनॉल्फ्थेलिन इसको किस तरह से सिंथेसाइज किया जाता है या बनाया जाता है। कह रहे हैं थैलिक एनहाइड्राइड का एक अणु, थैलिक एनहाइड्राइड का कितना मॉलिक्यूल चाहिए होगा आपका, एक। कह रहा है फिनॉल के दो अणुओं को सांद्र एच टू एस ओ फोर या जिंक क्लोराइड की उपस्थिति में 120 डिग्री सेंटीग्रेड पर संघनित करके फिनॉल्फ्थेलिन बनता है। क्या करना है अभी आपको, एक क्या लेना है, एक मॉलिक्यूल किसका होगा आपका, थैलिक एनहाइड्राइड का, किसका, थैलिक एनहाइड्राइड का, और आपके दो अणु किसके होंगे, दो अणु होंगे आपके फिनॉल के, ठीक है, फिनॉल के। अब इनको दोनों को आपस में क्या करना है, 120 डिग्री सेंटीग्रेड पर संघनित करना है, किसकी उपस्थिति में, एच टू एस ओ फोर या जिंक क्लोराइड की उपस्थिति में, ठीक है। तो ले लो, एक क्या लेना है हमने, थैलिक एनहाइड्राइड लेना है, दूसरा क्या लेना है हमने, फिनॉल लेना है। तो एक मॉलिक्यूल आपका थैलिक एनहाइड्राइड का, दूसरा किसका, फिनॉल का। तो थैलिक एनहाइड्राइड की अगर हम बात करें तो थैलिक एनहाइड्राइड आपका कुछ इस तरह से होता है, डबल बॉन्ड ऑक्सीजन और कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन और ऑक्सीजन ऑक्सीजन, ये होता है आपका phthalic anhydride, phthalic, phthalic anhydride, ये हो गया आपका थैलिक एनहाइड्राइड। प्लस हमने क्या लेना है, फिनॉल लेना है, क्या लेना है, फिनॉल लेना है। तो ये आपको दो लेना है, फिनॉल के कितने लेने हैं, दो, और थैलिक एनहाइड्राइड कितना लेना है आपको, एक, और कितने पर, 120 डिग्री सेंटीग्रेड पर इन्हें गर्म करना है। यहाँ पर क्या होगा आपका डबल बॉन्ड ऑक्सीजन है, ठीक है, ये हो गया आपका थैलिक एनहाइड्राइड, ठीक है, थैलिक एनहाइड्राइड। ये दो मॉलिक्यूल हो गए आपके फिनॉल के, क्या हो गए, दो मॉलिक्यूल आपके फिनॉल के हो गए। अब इनको जब 120 डिग्री सेंटीग्रेड पर गर्म करोगे तो क्या होगा, जल, ठीक है, या जो भी आपका जल होगा वो क्या हो जाएगा, बाहर निकल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, इसका ऑक्सीजन, ठीक है, ये ऑक्सीजन और इसके फिनॉल के जो कार्बन से दोनों हाइड्रोजन लगे हुए हैं, ठीक है। ये जो आपका मान लो फिनॉल को उल्टा करके लिख दिया है, यहाँ पर फिनॉल को कुछ इस तरह से लिख दिया है, तो प्रत्येक कार्बन पे एक एक हाइड्रोजन लगा रहता है, सभी जानते हैं ना, प्रत्येक कार्बन पर इस तरह से एक एक हाइड्रोजन लगा रहता है, ठीक है। तो यही दोनों का, एक इसका हाइड्रोजन होगा, दूसरा इसका होगा, ठीक है, इस तरह के ये दोनों हाइड्रोजन और इसका क्या होगा, ऑक्सीजन, ठीक है। तो इस तरह से एच टू ओ, जब किसी चीज को गर्म करते हैं तो उसमें जो भी जल की मात्रा होती है वो बाहर निकल जाती है ना, सब जानते हैं ना। तो यहाँ पर माइनस क्या हो जाएगा आपका, जो भी होगा एच टू ओ जितना भी होगा वो बाहर चला जाएगा, ठीक है।
बाष्प की उपस्थिति में। तो ये आपका था थैलिक एनहाइड्राइड, ये आपके दो मॉलिक्यूल किसके हैं, फिनॉल के। अब इनका क्या होगा, हम, हमने क्या कर दिया, इनका कंडेंसेशन कर दिया। अब क्या होगा भाई, जो आपका ये वाला कार्बन है, ये वाला कार्बन है, इससे आपका ऑक्सीजन हटा है जो कि डबल बॉन्ड से जुड़ा था। अब यहाँ पर दो कार्बन आपके एक एक बॉन्ड से क्या कर सकते हैं, दो बॉन्ड बना सकते हैं। भाई इस कार्बन पे क्या था, इस कार्बन पे कुछ इस तरह से ऑक्सीजन लगा हुआ था। अब हमने क्या करा भाई, ऑक्सीजन को दिया हटा, तो क्या करना है, एक बॉन्ड इधर एक बॉन्ड इधर, जो कि किससे लगा होगा, आपका कार्बन से लगा होगा, ठीक है, कुछ इस तरह से। तो ये क्या होगा, दोनों फिनॉल जो है इसी कार्बन से जाके लग जाएंगे, ठीक है। दोनों फिनॉल जहाँ से हाइड्रोजन हटा है वहीं से जाके इस तरह से कार्बन से जो है आपके जुड़ जाएंगे। और जब जुड़ेगा तो यही क्या हो जाएगा आपका फिनॉल्फ्थेलीन, क्या हो जाएगा आपका फिनॉल्फ्थेलीन, जो कि एक रंगहीन यौगिक होता है। कैसा है, कलरलेस यौगिक है, ठीक है, रंगहीन यौगिक, यानी कि इसका खुद में रंग नहीं होता है, लेकिन ये इंडिकेटर की तरह कार्य आपका करता है, ठीक। बन गया ना फिनॉल्फ्थेलीन, बना लोगे, ओके। चलो, यह रंजक नहीं है, जो फिनॉल्फ्थेलीन है आपका ये डाई नहीं है, ठीक है, याद रखना है, फिनॉल्फ्थेलीन रंजक नहीं है। यह जल में अविलेय है, लेकिन क्षार में घुलकर गहरा लाल रंग विलयन देता है। क्या होता है, जल में कैसा होता है आपका अविलेय, पानी में आपका ये नहीं घुलता, लेकिन क्षारक में घुलकर, किसमें, क्षारक में घुलकर आपका गहरा लाल रंग देता है, ठीक है, कैसा, गहरा लाल रंग देता है क्षारक में। यह डाई सोडियम लवण के बनने के कारण है, ठीक है, किसके कारण है, डाई सोडियम लवण के बनने के कारण है, ठीक है। यहाँ पर बनेगा जो अनुनाद द्वारा क्विनोनाइड संरचना प्राप्त कर लेता है, जिस किसके द्वारा, अनुनाद के द्वारा या रिजोनेंस के द्वारा क्या होता है, क्विनोनाइड संरचना को प्राप्त कर लेता है। जब क्षार को अधिकता में मिलाया जाता है, यानी कि क्षार, क्षार की अधिकता में इसको मिलाया जाता है, या अधिक मात्रा में क्षार ले लो और फिनोल्फ्थेलिन को कम मात्रा में ले लो, तो क्या होता है, तो फिनोल्फ्थेलिन पुनः क्विनोनाइड संरचना के गायब हो जाने के कारण रंगहीन हो जाता है। अब भी क्या होगा, हमने क्या कर दिया, क्षार की अधिक मात्रा ले ली, ठीक है। जब हमने क्षार की अधिक मात्रा में इसको मिलाया तो क्या हुआ, जो फिनोल्फ्थेलिन था वो क्विनोनाइड संरचना के गायब हो जाने के कारण, पहले क्या हुआ था अभी, पहले इसमें अनुनाद हुआ था, ठीक है, अनुनाद हुआ था, ठीक, तो ये क्या हो गया था आपका, इसने संरचना प्राप्त कर ली थी, ठीक है, अनुनाद द्वारा। अब कह रहा है कि अब अगर इसमें क्या कर दें, हम क्षार को अधिक मात्रा में मिला दें तो क्या होगा, इसकी जो अनुनादित संरचना है, ठीक है, क्विनोनाइड वाली, वो गायब हो जाएगी और ये पुनः कैसा हो जाएगा आपका, कलरलेस या रंगहीन हो जाएगा, ठीक है, कैसा हो जाएगा आपका, कलरलेस हो जाएगा। कह रहा है अम्लीय माध्यम में यह रंगहीन होता है, अम्लीय माध्यम में भी आपका कैसा होता है, रंगहीन होता है। क्षारीय माध्यम में इसका गुलाबी रंग निम्न संरचना परिवर्तन के कारण होता है। लेकिन क्षारीय माध्यम में इसका रंग जो है वो कैसा होता है? गुलाबी होता है। लेकिन क्यों होता है? निम्न संरचना परिवर्तन के कारण होता है। तो संरचनाओं में परिवर्तन आपको कुछ इस तरह से देखने को मिल जाएगा। ये कैसा आपका गुलाबी, ये कैसा आपका रंगहीन, ये कैसा आपका रंगहीन। तो ये जो गुलाबी रंग है ये किसमें होता है आपका? केवल क्षारीय माध्यम में। किसमें होगा आपका? क्षारीय माध्यम में होगा, ठीक है, क्षारीय माध्यम में। अब जब क्षारीय माध्यम में इसका रंग कैसा हो जाएगा? गुलाबी हो जाएगा, ठीक है। बाकी इसका अम्लीय माध्यम में और इस अम्लीय माध्यम में बाकी इसका कलर कैसा रहेगा? अम्लीय माध्यम में भी और अपना फिनोल्फ्थेलिन में भी क्या होता है, इसका रंग न्यू मतलब रंगहीन होता है, कलरलेस होता है, ठीक है। चाहे ये क्या होगा आपका एसिडिक मीडियम होगा और ये आपका क्या ले लो, केवल फिनोल्फ्थेलिन ले लो, ठीक है। तो ये कैसा होगा आपका? कलरलेस होगा, ठीक है। केवल आपका किसमें रहना है रंग? क्षारीय माध्यम में जो है रंग इसका रहना है, वो भी किसके कारण होता है? अनुनादी संरचना में परिवर्तन के कारण होता है, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका इतना वाला फिनोल्फ्थेलिन, किसमें होगा आपका? क्षारीय विलयन में। इतना बचा हुआ आपका क्या हो जाएगा? ये भी आपका क्या हो जाएगा? फिनोल्फ्थेलिन। किसकी उपस्थिति में होगा? अम्ल की उपस्थिति में मान लो। बाकी बचा हुआ क्या आ जाएगा आपका? एक एक हो जाएगा आपका फिनोल्फ्थेलिन, ठीक है। जो भी आपका वो भी कैसा होता है? कलरलेस होता है। तो ये डायग्राम्स आपको केवल याद रखने, ठीक है। याद कर लो किस तरह से कहाँ पर ऑक्सीजन है, कहाँ पर डबल बॉन्ड है आपका, कहाँ पर सिंगल बॉन्ड है। केवल यही याद रखना है कि कहाँ आपका सी डबल ओ ग्रुप लगा हुआ है। जो नीचे वाला पोर्शन है ये ये तो हमारा क्या है, ये सब में क्या है, कॉमन है, ठीक है। नीचे वाला जो पोर्शन है आपका फिनोप्थलीन वाला, और सॉरी क्या था, थैलिक एनहाइड्राइड वाला, ये तो सभी में आपका कॉमन है, ठीक है। ये जो ग्रुप है आपका थैलिक एनहाइड्राइड वाला, ये तो आपका सभी में जो है कुछ इस तरह से कॉमन है, ठीक है। यही तो यहाँ पर क्या लगा हुआ आपका कार्बन, कुछ इस तरह से लगा लो, ठीक है। तो ये क्या रहेगा, ये आपका सब में कॉमन रहेगा, ठीक। और बाकी क्या करना है, बाकी आपके जो फिनॉल ग्रुप लगे हुए हैं बस उनको देखना है कि कहाँ पर आपका OH है, कहाँ पर आपका OH नहीं है, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका एसिडिक, बेसिक और आपका फिनॉल फॉर्म। इसका उपयोग सूचक के रूप में किया जाता है, केवल इसका उपयोग लेबोरेटरी में एज अ इंडिकेटर यूज किया जाता है, ठीक है। लैब में आपका इंडिकेटर के रूप में यूज किया जाता है, इसका कलर या कपड़ों को रंगने में इसका यूज नहीं किया जाता है, ठीक है। किसका, फिनॉल्फ्थेलिन का, ठीक है, जो कि आपका क्या है, एक प्रकार का ये डाई नहीं है, ठीक है। पहले लिख दिया कि ये डाई नहीं है, ठीक है। कैसा है ये आपका डाई नहीं है, ठीक है। और ये कैसा होता है आपका रंगहीन पदार्थ होता है, ठीक। लेकिन ये क्षारक में घुलकर लाल रंग का विलयन बना लेता है, जरूर इतना याद रखना है, ठीक है। क्षार में घुलकर लाल रंग का जो है विलयन बना लेता है, इतना याद रखना है आपको, ठीक है। और अनुनादी संरचना के साथ अनुनादी संरचना परिवर्तन होने पर ये क्षार में गुलाबी रंग में बदल जाता है, ठीक। तो ये तो था आपका फिनॉल्फ्थेलिन, ठीक है। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, बने रहिए हमारे साथ। Thanks for watching, share the video.